अपनी कुर्सी की पेटी बांध लो क्योंकि मौसम बिगड़ने वाला है। यस गाइज, शाहरुख खान ने जो कहा था वो करके दिखाया है और कहीं ना कहीं जो फर्स्ट थ्री डेज का कलेक्शन है उससे इतना जगजाहिर होता है कि अब बाहुबली हो या केजीएफ हो, हर किसी का रिकॉर्ड खतरे में है। इस वीडियो में हम बात करेंगे pathaan के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन पे और अब तक उस फिल्म ने कितना कमाया है, बाकी इसका क्या लाइफ टाइम कलेक्शन हो सकता है और उसके साथ साथ में क्या ये फिल्म RRR और केजीएफ का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन तोड़ देगी। एक क्वेश्चन और उभरता है कि क्या ये hindi सिनेमा से फर्स्ट 500 करोड़ की फिल्म होगी? If you are excited then watch this video till the end and subscribe to this channel now. Well, this is MOHIT DIKSHIT and you're watching me on Filmybaap. Without wasting any time, let's jump straight to the video. Guys, Pathaan film 25 जनवरी यानी कि वेंसडे को इंडिया में और ओवरसीज में रिलीज हुई थी। ओवरसीज में लगभग 100 कंट्रीज में ये फिल्म रिलीज हुई, जो कि अब तक की widest release for an Indian film है। तो इतनी बड़ी रिलीज और शाहरुख खान 4 साल बाद एक्शन मोड में, ऑडियंस का एक्साइटमेंट तो बनता है। हेटर्स ने बहुत सारी हेट फैलाई इस फिल्म को गिराने के लिए, लेकिन ऑडियंस ने जो चाह लिया वो उसने करके दिखाया है। 3 दिन का कलेक्शन मैं आपको बताऊंगा, उससे आपको पता चल जाएगा कि ऑडियंस इस फिल्म को कितना पसंद कर रही है। तो गाइस, हम सबसे पहले बात कर लेते हैं pathaan के इंडिया की कलेक्शन की, मतलब कि डोमेस्टिक कलेक्शन। डे 1 पे जब वेंसडे था उस दिन इस फिल्म ने क्रैकिंग ओपनिंग ली 55 करोड़ की hindi बेल्ट में, और ये फिल्म चूंकि तमिल और तेलुगु वर्जन में भी रिलीज हुई थी तो उन दोनों वर्जन्स ने 2 करोड़ की कमाई की। इसके बाद 26 जनवरी यानी कि एक रिपब्लिक डे, एक हॉलीडे मिल गया और इस फिल्म ने एक नया रिकॉर्ड बनाया 71 करोड़ की कमाई करके पूरे इंडिया से, जिसमें 68 करोड़ सिर्फ hindi वर्जन से आया था और 2.5 करोड़ लगभग तमिल और तेलुगु वर्जन से। लेट मी से फर्स्ट डे और सेकेंड डे का जो इसने रिकॉर्ड बनाया है, जो कलेक्शन किया है, वो अब तक का हाईएस्ट सिंगल डे रिकॉर्ड है फॉर एन इंडियन फिल्म जो कि hindi में रिलीज हुई हो। और इसके बाद आता है वो तीसरा दिन जब इसने KGF 2 और bahubali 2 का भी फर्स्ट 3 डेज का hindi कलेक्शन बीट कर दिया। Yes guys, I am not lying and you are not also dreaming, क्योंकि इस फिल्म ने, pathaan ने KGF chapter 2 और bahubali 2 का रिकॉर्ड तोड़ दिया है फर्स्ट 3 डेज कलेक्शन का, जो कि उसके hindi वर्जन ने किया था। तो अपने तीसरे दिन मतलब कि 27 जनवरी को जब एक वर्किंग डे था, फ्राइडे था, तब भी इस फिल्म ने hindi वर्जन की अगर सिर्फ बात करें तो 38 करोड़ की कमाई की है, जो एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है। और इन तीनों दिन का टोटल जो नेट कलेक्शन बनता है hindi वर्जन की अगर हम बात करें तो 161 करोड़ बन जाता है, जो कि bahubali 2 और KGF 2 के जो hindi कलेक्शन आया था फर्स्ट 3 डेज का, उससे बहुत ज्यादा है। अगर हम बात करें bahubali 2 की तो 2017 में ये फिल्म रिलीज हुई थी और उस टाइम पे जब पूरा सवाल था पूरे देश में कि हाँ कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, तो उसके लिए एक्साइटमेंट भी वैसी थी और क्रेज भी वैसा ही था, हाइप भी वैसी ही थी। तो इस फिल्म ने 128 करोड़ की कमाई की थी फर्स्ट थ्री डेज में अपने hindi वर्जन के साथ में, और ये रिकॉर्ड 2022 तक अनबीटेबल था, किसी ने नहीं तोड़ पाया था। बट फिर आई हमारी मॉन्स्टर हिट KGF chapter 2, और KGF chapter 2 ने अपने फर्स्ट थ्री डेज में 143 करोड़ की कमाई करके इस रिकॉर्ड को तोड़ दिया और एक नया रिकॉर्ड बना दिया, highest first three days weekend in Hindi collections. But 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 जो लोग कह रहे थे कि इस रिकॉर्ड को तोड़ना बहुत मुश्किल होगा और शायद बहुत टाइम लगेगा, उनके लिए एक मुंह पे तमाचा आ रहा है। क्यों? क्योंकि pathaan फिल्म ने न सिर्फ bahubali 2 बल्कि KGF chapter 2 का भी ये फर्स्ट थ्री डेज का जो हाईएस्ट कलेक्शन वाला रिकॉर्ड था उसको तोड़ दिया है, और वो भी एक बहुत बड़े मार्जिन के साथ। So now Pathaan is at top with 161 crores in Hindi collection, net in Hindi collection. KGF chapter 2 is at number 2 with 143 crores and Baahubali 2 is at number 3 with 128 crores. याद रखिएगा ये सारा नेट कलेक्शन है, मैं नेट कलेक्शन की बात कर रहा हूं और hindi वर्जन की बात कर रहा हूं, hindi कलेक्शन की बात कर रहा हूं, इसमें साउथ लैंग्वेजेस वाला जो कलेक्शन है उसको इंक्लूड नहीं किया गया है। तो इसके साथ साथ अगर हम साउथ का वर्जन मिला दें pathaan के कलेक्शन में, pathaan के hindi वर्जन के कलेक्शन में, तो टोटल जो फर्स्ट थ्री डेज का कलेक्शन बन जाता है वो होता है 166.75 करोड़, जिसका ग्रॉस होता है लगभग 201 करोड़ इन इंडिया। इसका मतलब यह है कि इस फिल्म ने सिर्फ इंडिया में ही 201 करोड़ ग्रॉस की कमाई कर ली है पहले तीन दिनों में। अगर हम ओवरसीज की बात करें तो लगभग 112 करोड़ की धमाकेदार कमाई की है इसने फर्स्ट थ्री डेज में, जो कि टोटल मतलब अगर हम 201 और 112 को मिला देते हैं तो लगभग 313 करोड़ का जो इसका world wide box office collection बन के आता है वो अब तक की hindi फिल्मों के हिसाब से, hindi वर्जन के हिसाब से हाईएस्ट एवर है। सो गाइज ये फिल्म अब किस तरफ जा रही है, क्या आगे कमाल करेगी? अभी दो दिन और बाकी हैं, Saturday और Sunday. जब इस फिल्म ने फ्राइडे को वर्किंग डे था तब 38 करोड़ कमाए, तो Saturday को कितना कमाई, और Sunday तो पूरा का पूरा छुट्टी है, कितना कमाएगी क्या आप बता सकते हो? मैं बता सकता हूं। जैसे ही फिल्म ट्रेंड कर रही है ना, उससे ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि Saturday और Sunday मतलब कि आज के दिन और कल के दिन लगभग 50-50 करोड़ का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन हमको फिर से देखने को मिल सकता है नेट इन इंडिया। और अगर ऐसा होता है कि इन दोनों दिनों में इसने 50 करोड़ प्लस कमाई की, तो इसका जो फर्स्ट फाइव डेज का कलेक्शन होगा वो 250 करोड़ का हो जाएगा नेट इन इंडिया, जिसका ग्रॉस लगभग 350 करोड़ का बनेगा। सो जिस shahrukh khan की अब तक एक भी फिल्म 300 करोड़ क्लब में नहीं थी, अब उसकी pathaan न सिर्फ 300 करोड़ बल्कि 400 करोड़ बल्कि 500 करोड़ तक कमा सकती है। 300 करोड़ तो उसके लिए बहुत ज़्यादा आसान हो चुका है, इवन 400 करोड़ भी बहुत ज़्यादा ही आसान है। ज़्यादा से ज़्यादा दो हफ्ते ही लगेंगे और ये फिल्म 400 करोड़ की कमाई कर लेगी। और अगर आगे भी अच्छी ट्रेंड चलता रहा, क्योंकि कोई बड़ी फिल्म रिलीज हो नहीं रही है, तो ये फिल्म लगभग 500 करोड़ का लाइफ टाइम कलेक्शन इन इंडिया hindi वर्जन से कर सकती है। तो अगर ऐसा हो जाता है तो first Bollywood film plus second Indian film बनेगी आफ्टर बाहुबली 2, जिसने 500 करोड़ में एंट्री मारी होगी अपने hindi वर्जन के साथ। और अगर हमारा ये लाइफ टाइम कलेक्शन का जो प्रेडिक्शन है वो सही निकलता है, मतलब कि साढ़े चार सौ या पाँच सौ करोड़ के आसपास ये फिल्म पहुंचती है इंडिया में, तो इसका जो वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन आने वाला है वो लगभग 1100 से 1200 करोड़ आने वाला है। मतलब कि KGF chapter 2 और RRR का जो रिकॉर्ड है वर्ल्ड वाइड उसको भी खतरा पहुंचने वाला है। सो गाइज, आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं? क्या शाहरुख खान इस फिल्म को फर्स्ट 500 करोड़ बॉलीवुड फिल्म बना पाएंगे या नहीं बना पाएंगे? इसके साथ साथ ये भी बताओ कि क्या KGF chapter 2 का world wide collection life time collection तोड़ पाएगी या नहीं तोड़ पाएगी? जरूर कमेंट कीजिए। बाकी अगर pathaan फिल्म का हमारे चैनल पर रिव्यू नहीं देखा है तो अभी चेक कर लो। उसके साथ साथ मैंने एक और वीडियो बनाया जिसमें मैंने स्पाई यूनिवर्स के फ्यूचर प्रोजेक्ट्स को डिस्कस किया है, tiger 3 को डिस्कस किया है, war 2 में क्या हो सकता है, उसकी कास्ट क्या हो सकती है, क्या हमको जॉन और ऋतिक एक साथ दिख सकते हैं, उसके ऊपर पूरी बात की है, तो उसको भी जरूर देखना जाके। बाकी हम मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए सदा फिल्मी रहो मैन।